अभी जो बहाली में जितने सारे लोग हैं, तीस हज़ार सीट, देखिए सर, सबसे पहले सर उन बच्चों के लिए क्या कहिएगा सर?
आ देखिए, अभी तीस हज़ार सीट सृजित हुए हैं, लेकिन कम से कम पचास से साठ हज़ार सीट रहेंगे, इसलिए बच्चे हतोत्साहित ना हो, सीट बढ़ेंगे।
सीट बढ़ेंगे।
हाँ।
और साथ साथ ये भी सर करना है कि अटेम्प्ट काउंट कैसे होगा, बहुत बच्चे परेशान हो रहे हैं कि अटेम्प्ट होगा तो काउंट कैसे होगा,
अटेम्प्ट जो होगा, जब आप जाते हैं एग्जाम देने तो बायोमेट्रिक जो करते हैं, अटेम्प्ट वहाँ से काउंट होता है।
वहां से काउंट होता है।
हाँ।
तो जो अटेम्प्ट बायोमेट्रिक दिए हैं उससे काउंट होगा।
हाँ, बायोमेट्रिक जब जाते हैं आप सेंटर पे एग्जाम देने तो अटेम्प्ट वहाँ से काउंट होगा।
जी जी, वहां से काउंट होगा। तो सर बच्चे के लिए अभी तेईस दिन बचे हुए हैं, किस तरह से क्या करें, बहुत सारा प्रॉब्लम, बहुत सारे समस्या है, क्या करें कि सही रहेगा?
आ, देखिए, एक स्ट्रैटेजी मैंने बताया है कई बच्चों को, वो उसको आप फॉलो करेंगे तो ज़रूर फ़ायदा होगा।
जी जी सर।
देखिए, जब भी कोई पेपर सेट होता है तो एक कॉमन सेंस होता है कि जो कमेटी सेट करती है वो प्रीवियस ईयर पेपर्स को देखती है।
जी सर।
जैसे आपको ही बोला जाए कि क्लास आठवीं या नौवीं का क्वेश्चन सेट कीजिए आप, तो आप क्या करेंगे कि उस स्कूल में पहले क्या पूछा गया उस हिसाब से पूछें।
जी। जी। जी।
तो अक्सर वो जो कमेटी होती है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को रेफर करती है। तो आप क्या करेंगे, टी आर ई वन और टी आर ई टू में जो जो सवाल पूछा गया है उस एरिया को लिखेंगे, सवाल को नहीं लिखेंगे।
जी। जी। जी।
जैसे उदाहरण के तौर पे भगत सिंह से पूछा गया तो पूरा भगत सिंह का आप लिख लेंगे कि मुझे पढ़ना है भगत सिंह।
जी।
मैथ्स में अगर औसत से सवाल पूछा गया तो पूरा औसत रिवाइज करेंगे, उस सवाल को नहीं लिखेंगे, उस सवाल के सब्जेक्ट को लिखेंगे। वही आपका एक सिलेबस हो जाएगा अगले छब्बीस सत्ताईस दिनों के लिए, और उसी को पढ़ेंगे, वो सफिशिएंट रहेगा आपके लिए।
आप सर सीनियर डिप्टी कलेक्टर हैं और बच्चों के लिए मतलब कुछ करना चाहते हैं, शायद चौदह तारीख से क्लास स्टार्ट करना, आपका क्या स्ट्रेटजी है इस टीआरई को लेकर?
देखिए, इसी टी जो मैंने स्ट्रैटेजी बता रहा था उसके उसके लिए मैंने एक कमेटी बनाई है अपनी खुद की छोटी सी, पंद्रह लोग हैं उस टीम में, उन्होंने मिलकर क्वेश्चन को तैयार किया और वो वही लोग हैं जो T R E one T R E two में लगभग सब टी आर ई वन और टी आर ई टू में जिनका सफ, सफलता से रह गया था तो एक दो नंबर से उन्हीं लोग की एक टीम है, उन्होंने क्वेश्चन तैयार किया है और उस क्वेश्चन का एक डिटेल डिस्कशन तैयार किया गया है जिसको कि तीन लेवल पे चेक किया गया है।
जी। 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 जी।
फिर जो बच्चे सेलेक्टेड थे उनसे चेक कराया गया और तीसरे लेवल पर मैंने खुद चेक किया है।
जी।
इससे फ़ायदा ये होगा कि वो जो क्वेश्चन डिस्कशन होगा मेरे चैनल पे, एस डी एम राहुल सिन्हा मेरे चैनल का नाम है, रोज़ उस पर पाँच सौ क्वेश्चन डिस्कशन होगा और वो क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट होगा कि बच्चे उस क्वेश्चन को देख लें, समझ लें, सिर्फ फिल्म की तरह नहीं देखना है कि एक कान से सुन रहे हैं दूसरे से निकल रहा है, उसको समझ लें तो उनको इस एग्जाम में बहुत, हाँ, उस क्वेश्चन को नोट कर लें, वो बहुत सेलेक्टेड क्वेश्चन है, वो आपको ज़रूर फ़ायदा देगा।
एकदम ऑपरेशन कर देना है क्वेश्चन को। जी जी। सर एक क्वेश्चन और है, बड़े लोगों का एक तरह से देखा जाए तो एज रिलैक्सेशन एक बहुत बड़ी मुद्दा है। सरकार एक पहली टीआरई में दी तो फिर बीएड को निकाल दी, फिर एक टीआरई में दी तो शायद उनकी सिलेक्शन नहीं हो पाई बहुत लोगों की, क्योंकि स्टेट भी क्वालिफाइड नहीं थे। तो सर एज रिलैक्सेशन एक बहुत बड़ी मुद्दा है सर, इसके ऊपर क्या किया जा सकता है? मतलब बहुत सारे लोग छूट रहे हैं टीआरई में।
आ, देखिए, ये सरकार से नीतिगत मामला है तो इसलिए मेरा कमेंट करना इस पर सही नहीं है, लेकिन जो बच्चे अभी आ रहे हैं उस एज ब्रैकेट में वो कम से कम तैयारी करें, जो नहीं आ रहे हैं वो सरकार के हाथ पे छोड़ दें। जो जो चीज़ सरकार को करना है उस पर हम और आप डिसीजन लेके कुछ कर नहीं सकते हैं।
जी सर। डोमिसाइल भी बहुत बड़ी समस्या है सर, बच्चे लोग कमेंट करते हैं डोमिसाइल को लेकर कि कैसे डोमिसाइल मतलब बिहार में लागू हो जाता तो बहुत सारे बच्चे को बिहारी को ही नौकरी होता सर।
बिहारी को नौकरी मिलती है।
देखिए, इस पर भी डोमिसाइल पर भी सरकार ने अपना पक्ष क्लियर नहीं किया है कि डोमिसाइल लागू कर रही हैं, तो जो टी आर ई वन या टी आर ई टू में जो था वही अभी भी लागू होगा कि डोमिसाइल नहीं है।
जी। जी। जी।
तब भी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। आप देखिए बीपीएससी में जो मेन एग्जाम होता है 300-400 सीटें आती हैं, यहाँ पर लगभग 50-60 हज़ार सीटों का संभावना है और ये शुरुआती 2-3 सालों में ही है।
जी।
इसके बाद एक बार सेचुरेशन आ जाएगा तो फिर 1500 vacancy ही आएगी। इसलिए बच्चों के पास अच्छा मौका है कि इसको अभी अवेयर होके इस मौके का अब लाभ उठाएं।
और एक क्वेश्चन और है सर कि आप तैयारी किए हैं, हम बार बार क्वेश्चन करते हैं सर, आप तैयारी किए हैं, आपका शेड्यूल तैयारी करने का क्या था और बच्चे लोग का शेड्यूल उस तरह से तैयारी करने के लिए नहीं हो पाता, मतलब अपना शेड्यूल अच्छा से नहीं कर पाते हैं, तो क्या शेड्यूल रखे कि तैयारी हो पाएगी सर, समय कम है।
देखिए, मेरे तैयारी में अक्सर मैं बताता हूँ कि मैंने प्रैक्टिस बहुत किया था। सेवेंटी थर्टी का रूल पे काम कीजिए। तीस अगर दिन में अगर आप दस घंटे पढ़ रहे हैं तो तीन घंटे पढ़िए, सात घंटे प्रैक्टिस कीजिए। जितना प्रैक्टिस कीजिएगा उतना आपका कॉन्सेप्ट क्लियरिटी होगा, उतना आपकी चीज़ें मेमोरी में फिट होगी। कोई भी सब्जेक्ट आप याद नहीं कर सकते हैं, लेकिन जब आप सवाल करते हैं, सवाल नहीं बनता, दिमाग पर जोर डालते हैं, फिर उसका सॉल्यूशन देखते हैं, तो आपके अपने आप दिमाग में वो सेव हो जाता है। यही तरीका है। मैं बच्चों को यही कहूँगा कि अगले छब्बीस सत्ताईस दिन बिल्कुल जी तोड़ मेहनत कीजिए। पाँच सौ क्वेश्चन बिना सॉल्व किए हुए नहीं सोना है, ये दीवार पे लिख लीजिए और थोड़ी सी मेहनत से आपको सफलता मिल जाएगी। एक बड़ी अच्छी लाइन है कि परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, ज़मीन पर बैठकर क्या आसमान देखता है। तो ज़मीन पर बैठकर क्यों आसमान देखना है? थोड़ी सी मेहनत कीजिएगा, आप सरकारी नौकरी जो आपका सपना है, पूरे परिवार का सपना सपना है। मैं तो मानता हूँ कि बिहार में पूरे परिवार का सपना होता है कि बच्चों को सरकारी नौकरी मिले, तो थोड़ी सी मेहनत करने पर आपको मिल जाएगी।
जी जी।
बहुत ज़्यादा आपको हाथ पैर नहीं मारना है, बेसिक पे रहिए।
जी।
जो पिछले वीडियो में मैंने बताया था आपके चैनल के माध्यम से कि स्ट्रैटेजी की जो सार वाली किताब होती है उसको पढ़िए।
सर बहुत सारे मार्केट में सेट भी हैं, आप किसको प्रीफर कीजिएगा सर?
हाँ। आ, कोई भी सेट अच्छा है, कोई ऐसा नहीं है कि कोई ख़राब सेट है। किसी भी को आपको प्रैक्टिस करना है, क्वेश्चन कम हो जाने चाहिए, मार्केट का सेट कम हो जाना चाहिए। इसीलिए मैं किसी को प्रमोट नहीं करता हूँ, चाहे किसी को डिमोट करता हूँ। सभी सेट अच्छा है, कहीं से प्रैक्टिस कीजिए, लेकिन प्रैक्टिस कीजिए तो सही, वो ज़रूरी है।
जी सर, तो क्वेश्चन एक ये भी लास्ट में सर युवाओं के लिए क्या मैसेज देना चाहिएगा और थोड़ा स्ट्रेटजी क्या है, टेस्ट सीरीज आप भी कराइएगा कि नहीं सर, क्योंकि टेस्ट सीरीज बहुत जरूरी है बच्चे के लिए।
टेस्ट सीरीज मैं भी कराने वाला हूँ, प्लान कर रहा हूँ, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट कराने वाला हूँ। थोड़ी सी चीज़ें और मेटरलाइज हो जाती हैं।
जी।
चौदह तारीख जो हम लोग क्लास कर रहे हैं उस दिन ये बड़े अनाउंसमेंट करने वाले हैं कि टेस्ट सीरीज कब होने वाला है। Free of cost test series होगा, वो भी पेपर पेन पे ऑफलाइन वाला टेस्ट सीरीज होगा, ऑनलाइन वाला टेस्ट सीरीज नहीं होगा।
जी। और सर जो लोग दूर दूर इलाका में हैं उनके लिए वो क्वेश्चन कैसे पहुंचेगी?
उनके लिए तो ऑनलाइन तो अवेलेबल है। ऑनलाइन तो आसानी से मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, S D M Rahul Sinha official group करके है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं।
जी।
मेरा करंट अफेयर का एक ग्रुप है जिसमें रोज़ करंट अफेयर पंद्रह क्वेश्चन डालता हूँ, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं।
जी।
तो बहुत सारी चीज़ें मैं फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करा रहा हूँ। अक्सर होता यह है कि बच्चों को लगता है कि फ्री में है तो बकवास होगा, एक माइंडसेट है, उसको चेंज करना।
भैया फ्री में है, इस बकवास होगा सर। एक सीनियर डिप्टी कलेक्टर है पटना के, और साथ साथ ये भी बताएँगे कि ऑनेस्ट इंसान है सर, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट में दे रहे हैं, यानी सोच लीजिए कि बहुत बड़ी बात है। और सर अंत में एक क्वेश्चन और है, युवाओं को क्या मैसेज दीजिएगा सर?
युवाओं को यही मैसेज देना चाहता हूँ कि अपने दिमाग का बैरियर को तोड़िए। वो हाथी वाली कहानी में फिर से दो सेकंड में सुनाऊंगा कि बचपन में हाथी के पैर में वो रस्सी बांधते हैं, वो तोड़ नहीं पाता है, वो सारी उम्र इसी सोच में रह जाता है कि बचपन में नहीं टूटा था अभी भी नहीं टूटेगा, और जब बड़ा हो जाता है तो लोहे की जंजीर तोड़ सकता है, लेकिन वो हाथ हाथी रस्सी नहीं तोड़ पाता है।
जी
क्यों? क्योंकि बचपन से उसके दिमाग में वो नेगेटिविटी भरी तो नहीं कर सकता हूँ। तो हम में और आप में बचपन से नेगेटिविटी भरी हुई है कि हम नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते हैं, इसी कारण से हम नहीं कर रहे हैं। वो दिमाग से जंजीर तोड़िए, जरूर सफल होंगे आप।
चलिए धन्यवाद। सारी जो क्वेश्चंस थी उस क्वेश्चंस के बारे में सर से चर्चा की है। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि सारे लोग तक ये न्यूज पहुंच पाए। धन्यवाद।